दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। कल हम लोगों ने brahmand स्टार्ट किया था, जिसमें मैंने पहला लेक्चर डाला था कि brahmand की उत्पत्ति कैसे हुई, brahmand के क्या घटक हैं, बिग बैंग थ्योरी क्या है, किस तरह से जो है महाविस्फोट हुआ और उससे क्या क्या चीज़ें होके जो है किस तरह से जो है ग्रहों उपग्रहों तक निर्माण हुआ, हमारे सौरमंडल हमारी पृथ्वी का निर्माण हुआ। तो उसके आगे उसको आज हम कंटिन्यू करते हैं। आज हम जो मुख्य रूप से पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि तारों का निर्माण कैसे होता है, क्योंकि इससे जो है संबंधित बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसको कम्प्लीटली पढ़ेंगे, इसलिए धैर्यपूर्वक इसको पूरा वीडियो देखिएगा। आधा अधूरा देखने से आपको जो है चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, क्योंकि जो इसमें बीच में भी आएगा जब तारों का निर्माण का मैं पूरी प्रक्रिया आपको बताऊंगा डायग्रामेटिक, वो सबसे इम्पॉर्टेंट पोर्शन होगा और आप एक बार ही देखेंगे तो आपको चीज़ समझ में आ जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। निहारिका और निहारिका जिसको इंग्लिश में नेबुला कहते हैं और आकाशगंगा को गैलेक्सी कहते हैं। तो पहले इसके बारे में जान लेते हैं क्या होता है कि वास्तव में एक आकाशगंगा का निर्माण की शुरुआत हाइड्रोजन से बने एक विशाल बादल से होती है जिसे नेबुला कहते हैं। यानी नेबुला क्या है? नेबुला जो है हाइड्रोजन के एक बादल हैं जो बहुत कंडेंस हैं और हाइड्रोजन से जो है बने हुए होते हैं। क्रमशः इस बढ़ती हुई निहारिका में गैस के झुंड विकसित हुए और ये झुंड बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंड बन गए, जिससे कि तारों का निर्माण हुआ, धूलकर धूलकण बने, गैसें बनी और इन्हीं सबके सम्मिलित रूप को हम गैलेक्सी के नाम से जानते हैं। तो इसका सार ये है कि नेबुला हाइड्रोजन के जो है बहुत बड़े बादल होते हैं, जिसमें जो है धीरे धीरे इनके विकास के कारण जो है छोटे छोटे गैसों के झुंड विकसित हुए, फिर वो गैसीय पिंड के फॉर्म में आ गए और वो गैसीय पिंड आगे चल के तारों का निर्माण हुआ, जिसकी पूरी प्रक्रिया भी हम आगे देखेंगे। धूलकण बने, गैस बने और ये जो सारा स्ट्रक्चर होता है नेबुला से लेके और जो है तारों के निर्माण तक का, इसको सम्मिलित रूप से हम गैलेक्सी कह सकते हैं। हमारा जो सौर मंडल है जिसमें हम रहते हैं, ये इसकी जो गैलेक्सी है उसका नाम मंदाकिनी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं मंदाकिनी गैलेक्सी की क्या विशेषताएं हैं। तो मंदाकिनी गैलेक्सी वह आकाशगंगा जिसमें हमारा सूर्य, पृथ्वी, ग्रह, उपग्रह इत्यादि उपस्थित हैं, ये मंदाकिनी में है। ये चौबीस आकाशगंगाओं का एक बृहद पुंज है। मतलब इसमें कितनी मंदाकिनी में आकाशगंगाएं हैं? चौबीस आकाशगंगाएं हैं और इसका आकार जो है एक तस्तरी जैसा है जो कुछ कुछ इस तरह से दिखता है। इसमें तीन घूर्णनशील भुजाएं होती हैं। इसका नाम घूर्णनशील भुजाएं क्यों दिया गया? क्योंकि ये तीनों भुजाएं किसी न किसी दिशा में घूर्णन करती रहती हैं लगातार। तो जो सबसे बीच की है जिसमें ये मैंने रेड डॉट्स दिखाए हैं, इसको हम बल्ज कहते हैं, केंद्रीय बल्ज। तो ये बीच की सबसे मध्य की भुजा हो गई। फिर मध्यवर्ती भुजा जो है ये मैंने पूरा यहाँ पर दिखाया है, ये मध्यवर्ती भुजा हो गई जो रोटेट करती रहती है। और सबसे बाहरी जो है भुजा जो है तीसरी घूर्णनशील भुजा है। तो जो हमारा सौरमंडल है वो किसमें है, नंबर दो वाले में, यानी मध्यवर्ती घूर्णनशील भुजा में हमारा सौरमंडल स्थित है। केंद्रीय बल्ज क्या है, जो सेंट्रल वाला है, इसके चारों ओर मध्यवर्ती घूर्णनशील भुजा पाई जाती है जिसमें नए तारों का समावेश होता है और हमारा सौरमंडल इसी भुजा में स्थित है। ये क्वेश्चन कई बार आया है कि सौरमंडल जो है मंदाकिनी के किस भाग में स्थित है, तो आपको बताना है कि मध्यवर्ती घूर्णनशील भुजा में ये स्थित है। मंदाकिनी के केंद्र से सूर्य के केंद्र की बीच की दूरी लगभग बत्तीस हजार प्रकाश वर्ष है, यानी जो मंदाकिनी का केंद्र है उससे सूर्य की दूरी बत्तीस हजार प्रकाश वर्ष है। सूर्य मंदाकिनी के केंद्र का एक चक्कर पच्चीस करोड़ वर्षों में लगा पाता है, यानी इसकी विशालता का आप यही अंदाजा लगा सकते हैं कि सूर्य अगर पूरी मंदाकिनी का एक जो चक्कर लगाता है वो पच्चीस करोड़ वर्ष लगते हैं उसको। तीसरी भुजा में हाइड्रोजन एवं धूलकण पाए जाते हैं, यहीं पर नवीन तारों का जन्म होता है। तीसरी भुजा यानी बाहरी भुजा, ये जो बाहरी भुजा है यहाँ पर जो है धूल और गैस के कण होते हैं, जो तारों की उत्पत्ति की प्रक्रिया होती है वो यहीं से शुरू होती है, उसके बाद वो जो है मध्यवर्ती भुजा में पहुंच जाते हैं। अब कुछ शब्दावलियां हैं, पहले उनको समझ लेते हैं। तारामंडल किसे कहते हैं? कुछ तारों के व्यवस्थित समूह को तारामंडल कहते हैं, जैसे सप्तर्षि तारामंडल, हाइड्रा, हरक्यूलिस, ये सब तारामंडलों के नाम हैं। इस तरह मंदाकिनी में कुल अट्ठासी तारामंडल हैं और इसमें सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है? सेंट्रॉस है। सेंट्रॉस जो है मंदाकिनी का सबसे बड़ा तारामंडल है, जिसमें कुल चौरानवे तारे पाए जाते हैं, यानी सूर्य की तरह से चौरानवे तारे जो है सेंट्रॉस में उपस्थित हैं। सप्तर्षि तारामंडल ध्रुव तारे की ओर संकेत करता है, जो उसकी दिशा होती संकेत की वो ध्रुव तारे मंडल ध्रुव तारे की ओर होती है। नक्षत्र क्या होता है? एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं के समूह को नक्षत्र कहते हैं। मतलब जब एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित हो, मतलब रोज उसी तरह से दिखें, तब हम उसको नक्षत्र कहते हैं। और पृथ्वी के चारों ओर कुल सत्ताईस नक्षत्र जो है व्यवस्थित हैं। राशि चक्र, पृथ्वी अपनी परिक्रमा के दौरान बारह राशि चक्रों से होकर गुजरती है, जो हमारी राशियां होती हैं जो हम लोग जानते हैं। ओरियन नेबुला, ये मंदाकिनी की सबसे चमकीला क्षेत्र होता है जिसको ओरियन नेबुला के नाम से जानते हैं। फिर क्वासर्स क्या होते हैं, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। क्वासर्स एक रेडियो स्रोत है जो मंदाकिनी के मध्य भाग में पाए जाते हैं और प्रकाश उत्सर्जित करते हैं। रेडियो स्रोत का मतलब इनसे रेडियो एक्टिव रेडिएशन या जो है आप कह लीजिए विकिरण जो है निकलता रहता है और ये प्रकाश उत्सर्जित करने का भी कार्य करते हैं। पुल्सर्स, जब कोई क्वासर्स एक नियमित अंतराल के बाद रे, रेडियो वेव्स छोड़ता रहता है तो उसे हम पुल्सर्स या पल्सर्स नाम से जानते हैं। तो क्वासर्स ही है, लेकिन जब क्वासर्स जो है एक निश्चित अंतराल के बाद, एक नियमित अंतराल के बाद रेडियो वेव्स को जो रिलीज करता रहता है तो उसे हम पुल्सर बोलने लगते हैं। फिर सीरियस या डॉग स्टार क्या है, तो ये सर्वाधिक चमकीला तारा है हमारे जो है तारामंडल का। ध्रुव तारा, जिसको हम पोलर स्टार के नाम से भी जानते हैं, या पृथ्वी पर खड़े व्यक्ति के शिरोबिंदु यानी ठीक सर के ऊपर दिखाई देता है और नब्बे डिग्री का कोण बनता है। अब हम बात करते हैं कि तारे का जो कोई भी तारा है, जैसे सूर्य एक तारा है, तो इसके जन्म और विकास कैसे होता है। तो किसी भी तारे के जीवन की शुरुआत आकाश गंगा की तीसरी घूर्णनशील भुजा, जो सबसे बाहरी थी, जो मैंने आपको चित्र दिखाया था, उसमें जो सबसे बाहरी भुजा थी वो तीसरी घूर्णनशील भुजा है, जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम के बादलों के बनने से इसकी शुरुआत होती है। और हाइड्रोजन और हीलियम के मेघों को हम क्या कहते हैं, स्टीलर नेबुला के नाम से जानते हैं। तो अब पहले हम इसकी पूरी जो है डायग्रामेटिक देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्या होता है। देखिए, ये हाइड्रोजन और हीलियम के बादल हैं, इसको बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। हाइड्रोजन और हीलियम के ये बादल हो गए, जिसको हमने नाम दिया स्टीलर नेबुला। इसी स्टीलर नेबुला से जो है तारा बनने की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। दो कंडीशंस होती हैं, पहले इसको समझ लीजिए कि जो गैस क्लाउड्स हैं जिसको हम स्टीलर नेबुला बनते हैं, अगर इसका द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान के बराबर या उससे कम है, यानी सूर्य के द्रव्यमान के बराबर या उससे कम है, तो सबसे पहली स्टेज क्या आएगी, प्रो स्टार। अब इसमें क्या क्या चेंजेज होते हैं वो हम थ्योरी में देखेंगे, पहले आप इसको डायग्रामेटिक समझ लीजिए। तो सूर्य के द्रव्यमान या के बराबर या उससे कम होने पर प्रो स्टार बनेगा, जिसको हम एम्ब्रियो स्टार के नाम से भी जानते हैं। ये सब टर्मिनोलॉजी पूछी जा चुकी है, इसलिए इसको समझना जरूरी है। प्रो स्टार जब बन जाता है तो इसमें गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव होता है। उसके बाद जो है ये तारा जो है एवरेज स्टार के नाम से जाने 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 लगता है और इसका ताप एवं दाब जो है गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से बढ़ता जाता है। फिर एवरेज स्टार में क्या होता है, नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, यानी कि हाइड्रोजन जो है हीलियम में कन्वर्ट होने लगता है। फिर उसके बाद जब हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होने लगता है तो यानी वो एक बड़ा सा जो है एटॉमिक रिएक्टर की भांति व्यवहार करने लगता है और उसके जो है मध्य भाग में हीलियम का संग्रहण होने लगता है और बाहरी भाग में जो है हाइड्रोजन का संग्रहण शुरू हो जाता है, जिसको हम रेड जाइंट के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये देखने में बिल्कुल लाल हो जाता है, तो इसको लाल दैत्य या रेड जाइंट के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद क्या होता है, इसमें जब जो है हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तन होने की प्रक्रिया जो है समाप्त होने लगती है धीरे धीरे, यानी ये थोड़ा ठंडा होने लगता है, तो बीचों बीच में इसके कार्बन जो है, कार्बन का जो क्रोड बन जाता है, तब ये सफ़ेद दिखने लगता है और इसको हम white dwarf के नाम से जानते हैं, जिसको हिंदी में श्वेत बामन कहते हैं। जो लोग हिंदी मीडियम हैं तो उन्होंने श्वेत बामन इसको पढ़ा होगा। फिर इसके बाद क्या हो जाता है, ये पूरी तरह से ठोस हो जाता है और ये तारा मृतप्राय होके ब्लैक ड्वार्फ में बदल जाता है, जिसको हम फॉसिल स्टार या जीवाश्म तारा कहते हैं। तो ये एक बात हो गई। अब दूसरी कंडीशन को हम लेके चलते हैं। यदि इस गैस क्लाउड यानी स्टीलर नेबुला का व्यास, स्टीलर नेबुला का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना अधिक होता है तो क्या होता है, पहली स्टेज सेम होगी, प्रो स्टार ही बनेगा, यानी प्रो स्टार कह लीजिए या इसको एम्ब्रियो स्टार कह लीजिए। उसके बाद अगली स्टेज आएगी, ये मैसिव स्टार बन जाएगा। और जबकि यहाँ पे क्या था आप देख लीजिए, यहाँ पर जो है दूसरी स्टेज में एवरेज स्टार बन रहा था। तीसरी स्टार में, तीसरी अवस्था में क्या होगा, बीच में इसके क्रोड में कार्बन और आयरन का जो है जमाव होने लगेगा, इसका क्रोड जो है ठोस होने लगेगा और क्रोड की जो दिशा है गति की और उसके जो बाहरी जो है उसका जो वो है परत, उनकी जो है घूर्णन की दिशा विपरीत हो जाती है, तब ये supernova कहलाने लगता है, जो आपने सुना होगा supernova विस्फोट के बारे में। अब क्या होगा, फिर एक कंडीशन आती है कि अगर ये supernova जो बना, इसका द्रव्यमान अगर सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना है, तीन तीन गुना है, तीन गुना से कम है, सॉरी, अगर supernova का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुने से कम है तो supernova में विस्फोट होगा और ये क्या बन जाएगा, न्यूट्रॉन तारा बन जाएगा। दूसरी कंडीशन यहाँ पर आएगी, supernova का अगर सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना या उससे अधिक है द्रव्यमान, तो ये जो है अत्यधिक संकेंद्रित और संघनित होकर black hole का रूप ले लेगा। तो इस तरह से black hole की अवस्था आने पर जो है तारा जो है, तारे की मृत्यु हो जाती है। तो अब इसको हम आगे जो है थ्योरेटिकल फॉर्म में देखते हैं। इतनी चीज़ें आपने समझ ली होंगी, मुझे आशा है।
अब ध्यान दीजिएगा, जो आदि तारा या प्रो स्टार जो पहली अवस्था बनी थी स्टीलर नेबुला के बारे में, जिसको हमने क्या कहा, एम्ब्रियो स्टार भी कहा। तो जब हाइड्रोजन और हीलियम का बादल काफ़ी बड़ा होता है तो गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से गैसीय पिंड जो है वो सिकुड़ने लगता है, जिन्हें हम प्रो स्टार कहते हैं। इनका घनत्व अधिक होने के कारण इन्हें एम्ब्रियो स्टार के नाम से भी जानते हैं। आदि तारा या प्रो स्टार के सिकुड़ने पर गैस के बादलों में परमाणुओं की टक्कर बढ़ जाती है, जिससे तारे का दाब ताप असीमित मात्रा में बढ़ जाता है और यही अवस्था तारा के नाम से जानी जाती है। मतलब जो इसका जब दाब और ताप जो है इनकी परमाणुओं की टक्कर के कारण बहुत ज़्यादा असीमित यानी अनलिमिटेड मात्रा में बढ़ जाता है, तो ये एक तारा बन जाता है जो सूर्य की अवस्था है प्रो स्टार की। फिर अब इसमें तारे का संगठन क्या होता है? अगर तारा है, कोई स्टार है, तो उसका केमिकल जो कंपोजिशन है वो क्या होगा? हाइड्रोजन सर्वाधिक मात्रा में यानी सत्तर परसेंट पाई जाएगी, हीलियम अट्ठाईस परसेंट पाई जाएगी, नाइट्रोजन, कार्बन और निकिल जो है ये एक दशमलव पाँच परसेंट तथा आयरन वर्ग के जो है तत्व जो है वो लगभग दशमलव पाँच परसेंट पाया जाएगा। इसके बाद अगली स्टेज की बात हम करते हैं रेड जाइंट या रक्तदानव, जो हमने ऊपर चित्र में देखा था। जैसे जैसे तारे में नाभिकीय संलयन की क्रियाएं होती रहती हैं, हाइड्रोजन हीलियम में लगातार परिवर्तित होता रहता है और कुछ समय पश्चात तारे के केंद्र या क्रोड में हीलियम की प्रधानता हो जाती है। मतलब हाइड्रोजन हीलियम में लगातार कन्वर्ट होता होता जो तारे का सेंटर होता है, क्रोड होता है, उसमें हीलियम की प्रधानता हो जाती है और नाभिकीय संलयन की क्रिया रुक जाती है, जिससे केंद्र में दबाव कम हो जाता है और तारा जो है सिकुड़ने लगता है। और बाहर की ओर क्या होता है, हाइड्रोजन हीलियम में अभी भी परिवर्तित होने लगता है तथा तारा पूरी तरह से लाल दिखाई देता है, जो मैंने आपको बताया था। इसी को रक्त दानव या रेड जाइंट के नाम से हम जानते हैं। कोई भी तारा रेड जाइंट में परिवर्तित होगा कि नहीं, ये इसके प्रारंभिक जीवन पर निर्भर करता है, जो मैंने दो कंडीशंस बताई थी। अगर किसी तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से कम है या बराबर है तो वो रेड जाइंट बनेगा। यानी पहली जो कंडीशन मैंने बताई थी, जो पहला वाला साइड आपको दिखाया था कि तारे का द्रव्यमान अगर सूर्य के द्रव्यमान से कम है या उसके बराबर है तो उसको रेड जाइंट कहते हैं। और ये जो द्रव्यमान वाली बात है ये कैसे डिसाइड होती है कि सूर्य के द्रव्यमान का एक दशमलव चौवालीस गुना अगर होता है तो उसको चंद्रशेखर सीमा के नाम से जानते हैं, क्योंकि चंद्रशेखर जो जिन्होंने black hole की खोज की थी उन्होंने इसके बारे में बताया था।
अब अगली कंडीशन क्या होती है रेड जाइंट के अलावा? white dwarf या श्वेत बामन। जब तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान के बराबर या तो है या उससे कम है तो बाह्य कवच प्रसारित होकर, मतलब बाह्य कवच जो है फट जाएगा या फैल जाएगा, उड़ जाएगा, अंततः हीलियम, कार्बन आदि ठोस तत्व में परिवर्तित होने लगेगी और श्वेत रंग का दिखने लगेगा, जिसे हम श्वेत बामन कहते हैं। तो मैंने अभी तक जो कुछ बताया उसको एक बार फिर से देखिए आप। ये स्टीलर नेबुला है जहां से तारे की जो है कहानी शुरू हुई, यानी गैस क्लाउड है जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम के बादल हैं। अगर सूर्य के द्रव्यमान से बराबर या कम है तो पहला क्या हुआ कंडीशन, प्रो स्टार, जिसको एम्ब्रियो स्टार कहते हैं। ये कंडीशन दोनों में होगी, दोनों तरफ होगी, यानी अगर सूर्य के द्रव्यमान का तीन गुना है तब भी प्रो स्टार बनेगा पहली अवस्था में, और या एम्ब्रियो स्टार जो है दूसरा नाम उसका हो गया। फिर गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव के कारण तारे में जो है ताप एवं दाब जो है अनलिमिटेड हो जाता है और उसमें जो है नाभिकीय संलयन की क्रिया प्रारंभ हो जाती है, हाइड्रोजन हीलियम में बदलने लगता है। नाभिकीय संलयन की क्रिया जो है बहुत ज़्यादा देर तक चलने के कारण क्या होता है, इसके जो बीच वाला पोर्शन है जिसको मैंने क्रोड कहा है, इसमें हीलियम की प्रधानता हो जाएगी और बाहर जो है हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तित होना जारी रहेगा। तब ये बिल्कुल लाल दिखने लगता है अत्यधिक ताप एवं दाब के कारण, जिसको हमने रेड जाइंट कहा जो है रक्त दानव के नाम से। फिर ये जो है उसके बाद क्या होता है, अगर फिर ये जब नाभिकीय संलयन की क्रिया रुक जाती है तो जो सेंटर में कार्बन और हीलियम ये बिल्कुल ठोस रूप में हो जाते हैं और इसका जो बाहरी हिस्सा है वो विस्फोट के साथ जो है अलग हो जाता है, तब ये सफ़ेद दिखाई देने लगता है, यानी इसको white dwarf कहते हैं। और ये white dwarf जो है अंततः जो है ब्लैक ड्वार्फ में बदल जाता है, जिसको जीवाश्म तारा कहते हैं। तो मुझे लगता है अब आपको स्पष्ट हो गया होगा। अब हम ब्लैक ड्वार्फ की बात करते हैं। यह एक जीवाश्म तारा है यानी फॉसिल स्टार है। जब श्वेत बामन के क्रोड में हीलियम धीरे धीरे समाप्त होने लगता है और वह ऊर्जा एवं प्रकाश का उत्सर्जन बंद कर देता है तो ठंडा होकर क्या बन जाता है, ब्लैक ड्वार्फ कहलाता है। अब दूसरी तरफ जो कंडीशन चल रही थी, अगर सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना ज़्यादा है कोई तारे का, किसी जो है गैस क्लाउड का जो है द्रव्यमान, तो supernova वाली कंडीशन आती है। अभी फिर मैं आपको दिखाता हूँ डायग्राम, पहले इसको बारे में पढ़ लीजिए आप। मैसिव स्टार का केंद्र धीरे धीरे कार्बन जैसे तत्वों में परिवर्तित होने लगता है और घूर्णन के फलस्वरूप बाहर की परत उड़ जाती है, जिससे कि supernova विस्फोट कहते हैं, और तारा दो भागों में विभाजित हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, एक भाग को हम न्यूट्रॉन तारा कहते हैं। न्यूट्रॉन तारा तब बनता है जब तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना या उससे कम होता है, तीन गुने से कम होता है।
दूसरे तरह का क्या कंडीशन आती है, black hole का निर्माण। जिस तारे का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना ज़्यादा होगा तब तारे का अंत black hole के रूप में होगा। आप सेकंड वाली स्टेज को यहाँ पर समझिए। सेकंड स्टेज में क्या था, सूर्य के द्रव्यमान से तीन गुना ज़्यादा है तो तारा जो है क्या बन जाएगा, एम्ब्रियो स्टार या प्रो स्टार के बाद मैसिव स्टार में बदल जाएगा, यानी वो एवरेज स्टार ना बन के मैसिव स्टार बनेगा। यहाँ पर क्या बन रहा है, एवरेज स्टार बन रहा है। मैसिव स्टार में जो है कार्बन और जो है कार्बन और आयरन जो है जैसे तत्व जो है इसके सेंटर में जमा हो जाएंगे और ये supernova की कंडीशन आ जाएगी। इसमें घूर्णन की दिशा विपरीत हो जाती है, यानी जो केंद्रीय भाग है वो एंटी क्लॉकवाइज घूमने लगता है और जो बाहरी भाग है वो क्लॉकवाइज जो है घूमने लगता है। फिर क्या होता है, उसमें supernova जो कंडीशन आती है इसमें एक विस्फोट होता है, बड़ा विस्फोट। तो विस्फोट में दो तरह की कंडीशन होती हैं, इससे न्यूट्रॉन तारा बनेगा या black hole बनेगा, दो में से एक चीज़ बनेगा। उसके लिए एक निश्चित कंडीशन है। supernova विस्फोट से अगर supernova का जो है द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान के तीन गुना से कम है तो क्या बनेगा, न्यूट्रॉन तारा बनेगा। अगर सूर्य के द्रव्यमान से supernova का द्रव्यमान तीन गुना या उससे अधिक है तो black hole बनेगा। तो मुझे लगता है अब आप इस चीज़ को समझ चुके हैं। तो तारों तारे के निर्माण की प्रक्रिया, black hole का बनना, ये सब आपने देख लिया है। black hole का जो सबसे पहले सिद्धांत प्रतिपादित किया था वो एस चंद्रशेखर द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था। सौर मंडल की उत्पत्ति के सिद्धांत कुछ हैं, इसको हम केवल शॉर्ट फॉर्म में जान लेते हैं क्या क्या होता है इसमें। एक तारक परिकल्पना यानी मोनेस्टिक थ्योरी, मोनिस्टिक थ्योरीज कहेंगे क्योंकि कई सारी थ्योरीज हैं। तो इसमें सबसे पहली परिकल्पना आती है वायव्य राशि परिकल्पना, जो कांट द्वारा सत्रह सौ पचपन में दी गई थी। दूसरी में मोनेस्टिक थ्योरी क्या है, निहारिका परिकल्पना यानी नेबुला थ्योरी, जो लाप्लास द्वारा सत्रह सौ नवासी में दी गई थी। और तीसरी परिकल्पना जो है उल्का पर, पर, परिकल्पना, जो लॉकियर द्वारा दी गई थी। तो इसमें सीधे सीधे बात यही है कि जैसे वायव्य राशि परिकल्पना है तो इन्होंने बताया कि जो है हवा के जो है प्रभाव से जो है तारों का जन्म हुआ। दूसरी निहारिका में बताया गया कि नेबुला बना, नेबुला से जो है उसका जन्म हुआ। तीसरी जो उल्का पर परिकल्पना, इसमें ये बताया लॉकियर ने कि उल्का के जो है उल्का से यानी उल्का पिंड से जो है स्टेरॉइड्स से जो है तारों का निर्माण हुआ। अब बात आती है द्वितारक परिकल्पनाएं या ड्यूअलिस्टिक थ्योरी जो है, तो द्वितारक परिकल्पनाएं दो तरह की हैं। एक है ग्रहाणु परिकल्पना जो उन्नीस सौ चार में चेम्बरलिन द्वारा दी गई। देखिए इसमें बहुत डिटेल में कुछ नहीं आता है क्योंकि ये थ्योरी सब एक अब हाइपोथेसिस बन के रह गई हैं, क्योंकि अब जो black hole सिद्धांत है, बिग बैंग सिद्धांत है, वही सर्वमान्य सिद्धांत है आज की डेट में। तो इनसे केवल परिकल्पना और किसके द्वारा दिया गया था, इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर अगली परिकल्पना क्या है, ज्वारीय परिकल्पना यानी टाइडल हाइपोथेसिस, ये जेम्स जीन्स द्वारा दी गई थी। साइंटिस्ट के नाम आपको जरूर याद रखने हैं। युग्म तारा परिकल्पना यानी कपल स्टार जो है हाइपोथेसिस, ये एस एन रसेल द्वारा दी गई थी। और विखंडन परिकल्पना जो है रॉसगन द्वारा दी गई थी। अब तीसरी बात करते हैं गैस कण या बादल पर आधारित परिकल्पना, जिन्होंने बताया कि गैस कणों और उनके बादलों से जो है तारों का जन्म हुआ है। तो इस तरह की जो है दो परिकल्पनाएं हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आंतरिक धूल परिकल्पना जो है ऑटो सीमट द्वारा नाइनटीन फोर्टी थ्री में दी गई। और महाविस्फोट परिकल्पना यानी बिग बैंग, सॉरी ये बैंग लिखा है गलती से, जी होना चाहिए था, तो बिग बैंग जो है ये जॉर्ज लेमेंटेयर द्वारा अठारह सौ चौरानवे से छियानवे में ये परिकल्पना दी गई, जिसको हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पूरे कायदे से कवर किया था, अच्छे से पढ़ा था। तो दोस्तों आज के लेक्चर से मुझे उम्मीद है कि आपको जो है तारों के निर्माण की पूरी प्रक्रिया समझ में आ गई होगी। अगर नहीं समझ पाए हैं एक बार में तो एक बार इस वीडियो को और देखिएगा, चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी और आपको इनसे जो है संबंधित क्वेश्चंस में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आज के लेक्चर्स में इतना ही। अगले लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे, सौरमंडल पढ़ेंगे, उसमें सबसे पहले सूर्य के बारे में पढ़ेंगे। तो जल्दी ही अपलोड करूंगा मैं उसका अगला भाग जो है। नमस्कार, धन्यवाद।